कक्षा पाँच, विषय-हिंदी, टॉपिक पुनरावर्तन दो। पुनरावर्तन में सबसे पहले पहला प्रश्न, चित्र के आधार पर कहानी बनाकर वर्ग में सुनाइए। तो यह एक चित्र दिया है, चित्र के आधार से हमें कहानी बनानी है और कहानी बनाकर उसे सुनना है। तो पहले भी हम ये कहानी पढ़ चुके हैं, तो फिर से ये याद ताज़ा करते हैं कि चित्र के आधार से कहानी शुरू करेंगे। एक दिन टोपी वाला टोपियाँ बेचने के लिए नज़दीक के गाँव में जा रहा था। गर्मी के दिन थे, वह थक गया था। रास्ते में एक पेड़ आया। पेड़ के नीचे टोपियाँ की टोकरी रखी और वह आराम करने लगा। थोड़ी देर में उसे नींद आ गई। जब टोपी वाले की नींद खुली तो वह चौंक उठा। उसकी टोकरी खाली थी। इतने में उसे बंदरों की आवाज़ सुनाई दी। उसने ऊपर देखा, पेड़ पर कई बंदर बैठे हुए थे। सभी बंदरों ने सिर पर टोपियाँ पहनी हुई थी। टोपी वाले को बहुत गुस्सा आया। उसने बंदरों को पत्थर मारना शुरू किया। उसकी नकल करते हुए बंदरों ने भी पेड़ से फल तोड़ तोड़कर टोपी वाले की ओर फेंकना शुरू किया। जब टोपी वाला समझ गया कि वह बंदरों से टोपियाँ कैसे वापस ले सकता है। टोपी वाले ने अपने सिर से टोपी उतारी और उसे ज़मीन पर फेंक दी। नकलची बंदरों ने यह देखा तो उन्होंने भी अपने अपने सिर की टोपियाँ उतार कर फेंकना शुरू किया। टोपी वाले ने जल्दी जल्दी टोपियाँ इकट्ठी की, टोकरी में रखी और खुश होकर वहाँ से चला गया।
अब आगे का क्वेश्चन, दिए गए शब्दों को शब्दकोश के क्रम में रखिए। तो इनमें से शब्द है साई, साधु, सार, संपत्ति, साहस, सत्यव्रत और संजोग। उसका उत्तर है पहला संजोग, संपत्ति, सत्यव्रत, साई, साधु, सार और साहस। क्वेश्चन नंबर थ्री, पढ़िए और अपनी और लिखिए। पढ़िए और लिखिए। तो इनमें से जो लिखा है उसे हमें सिर्फ पढ़ना है और जो रिक्त स्थान दी है उसमें हमें वही शब्द फिर से लिखना है। इनमें से सिद्धार्थ, मच्छर, द्वार, अच्छा, मक्खी, ख्याति, मक्खन, शुद्ध, उद्देश्य, चिट्ठी, चिन्ह और मिट्टी, वही शब्द आपको जैसे है वैसे ही लिखना है। आगे का क्वेश्चन, समझ कर लिखिए। लिंग पहचान। यहाँ पे आ, कुछ चित्र दिए हैं, इसमें हमें लिंग पहचान कर कर उसका जो रिक्त स्थान दी है उसमें भरना है। तो पहले चित्र दिया है, उसकी रिक्त स्थान सेठ और सेठानी, दूसरा है पुरुष और स्त्री, तीसरा है लड़का और लड़की, चौथा है ग्वाला और ग्वालिन। अब आगे का क्वेश्चन, वचन परिवर्तन कीजिए और वाक्य में प्रयोग कीजिए। तो यहाँ पे हमें वचन परिवर्तन करना है, फिर बाद में उसका यह वाक्य बनाना है। तो पहला है पत्ता, जिसका बनेगा पत्ते, और पत्ता का वाक्य होगा यह पत्ता है, और पत्ते का वाक्य है ये पत्ते है। अब आगे गुब्बारे लिखा है, तो गुब्बारे का परिवर्तन रहेगा गुब्बारा, तो गुब्बारा का वाक्य बनेगा यह गुब्बारा है, और गुब्बारे का वाक्य बनेगा ये गुब्बारा है। तीसरा है टोपी, तो टोपी का टोपिया, तो टोपी का वाक्य बनता है यह टोपी है, और टोपिया का बनता है ये टोपिया है। अब आगे केले, तो केले का केला, तो केला का वाक्य बनता है यह केला है।
आगे का क्वेश्चन, अधूरे वाक्य पूर्ण कीजिए। तो यहाँ पे हमें खाली जगह भरनी है और कोष्ठक में कुछ उसके सही और गलत दोनों आंसर दिए हैं, उत्तर दिए हैं, उनमें से हमें सही उत्तर चुनकर यहाँ पे रिक्त स्थान में भरना है। तो शुरू करते हैं। बच्चे खेल रहे खेल खाली जगह। तो यहाँ पे कोष्टक में दो उत्तर दिए हैं, इनमें से सही उत्तर है रहे हैं। तो बच्चे खेल रहे हैं। दूसरा, खाली जगह दौड़ रहा है। तो कोष्टक में दो उत्तर है, घोड़ा और घोड़े। तो सही उत्तर रहेगा घोड़ा। तो वाक्य बनेगा घोड़ा दौड़ रहा है। अब तीसरा, ये खाली जगह। तो दो आंसर दिए हैं, राजा है और राजा है। तो सही उत्तर रहेगा राजा है। तो वाक्य बनेगा ये राजा है। अब खाली जगह जा रहा हूँ। तो इनमें से दो उत्तर है, मैं और हम। तो सही उत्तर रहेगा मैं। तो मैं जा रहा हूँ। अब आगे पांचवा, हम खाली जगह। तो दो उत्तर है, खेल रहा है और खेल रहे हैं। तो हम खेल रहे हैं, तो सही उत्तर रहेगा खेल रहे हैं। आगे, खाली जगह किताबों में रामायण नहीं है। तो खाली जगह में दो शब्द है, ये और इन। तो इन किताबों में रामायण नहीं है, तो यहाँ पे इन आएगा और वाक्य बनेगा इन किताबों में रामायण नहीं है। अब आगे, खाली जगह लड़के ने लड्डू दिया के दो उत्तर है, वह और उस। तो वह लड़के ने लड्डू दिया नहीं, लेकिन उस आएगा तो उस लड़के ने लड्डू दिया। अब आगे, हम कबड्डी खेलने खाली जगह। कोष्टक में दो उत्तर है, पहला जाएंगे और दूसरा जाऊंगा। तो यहाँ पे आएगा जाएंगे। तो हम कबड्डी खेलने जाएंगे। हम कबड्डी खेलने जाऊंगा नहीं आएगा, जाएंगे आएंगे। तो हम कबड्डी खेलने जाएंगे, उसका वाक्य यही बनता है।